तो इस टाइम ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ रही है और मूली को कोई लोग खा नहीं रहे हैं तो मूली को ना बिल्कुल फेंकिए मत, बल्कि इस तरीके से बनाइए मूली और मटर का एकदम भुजिया की रेसिपी, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो चलिए जानते हैं आखिर इस रेसिपी को बनाया कैसे गया है। हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं मूली की एक ऐसी रेसिपी जिसे बनाना बहुत आसान है और यह बहुत कम सामान में बनके तैयार हो जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा। तो चलिए देखते हैं आखिर इस रेसिपी को बनाया कैसे जाएगा। इसको बनाने के लिए ना आपको लेना होगा मूली। मूली को ना बहुत मोटा लेना है ना ही बहुत पतला, ऐसे मीडियम साइज़ की मूली लेनी है। तो सबसे पहले करना क्या है ना, मूली को काटना है तो एक मूली में चार भाग करके बीच से कट लगाना है जैसे, फिर इसको काट लेना है छोटे छोटे टुकड़ों में। तो चलिए हम आपको काट के दिखाते हैं। तो बस इसी तरीके से ना इसको काट लेना है सारा मूली। तो हमने सभी को काट लिया है, बस एक बचा था, इसको भी हमने काट लेते हैं। तो मूली के साथ यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे हरा मटर। इसके साथ हरा मटर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसमें डालने के लिए, तड़का देने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा से लहसुन काट के ले लिया है, थोड़ा से प्याज और दो हरा मिर्च ले लिया है। अब सबसे पहले करना क्या है ना, हमारा जो पैन है गर्म हो गया है, इसमें तेल को डाल दिए हैं। अब ते, तेल गर्म हो जाए तो अब डाल देना है अपने तड़का को। जब तड़का लाल हो जाए, हल्का से भुना जाए, तब हम ऐड कर देते हैं अपने मटर और मूली को। तो दोनों चीजों को डालने के बाद इसे करना है बढ़िया से मिक्स, इस तरीके से इसको चला देना है। अब करना क्या है ना, इसी के साथ हम इसमें नमक डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार। नमक को डालने से होता क्या है, जो मूली होता है अच्छे से पक जाता है। नमक डालने के बाद मूली हल्का सा पानी छोड़ेगा, उसी के सहारे अच्छे से पक जाएगा। फिर इसे एक बार चला देंगे। चलाने के बाद करना क्या है ना, इसे ढक देना है पाँच मिनट के लिए। तो हम ढक देते हैं और पाँच मिनट होने के बाद इसे फिर से खोल के एक बार चला देना है। और फिर इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, इसको डालने से कलर अच्छा आएगा, और एक चम्मच धनिया का पाउडर। दोनों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दीजिए और फिर से इसे ढक देना है ताकि अच्छे से पक जाए हमारा जो ये Nasta है।
तो यहाँ।
यहाँ पे इसे हम एक बार और खोल के चेक कर ले रहे हैं, तो इसे चला देना है। अब इसको ना ढकना नहीं है क्योंकि जो मूली और मटर है ना अच्छे से पक गया है और इसमें जो हल्का हल्का पानी है ना ताकि अच्छे से सूख जाए। अब इसको ऐसे खोल के पका लेना है दो तीन मिनट और। तो यहाँ पे हमारा जो मूली का सब्जी है देखिए कितना अच्छे से बन गया है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आप लोग ज़रूर अपने घर पे इस तरह से मूली और मटर का भुजिया ज़रूर बनाएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और प्लीज़ मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब।